बियर बेहतर है या वाइन, ये अनुमान वैसा ही सवाल है जैसा कि लोग पूछते हैं कि चाय अच्छी है या कॉफ़ी। यदि स्वाद की बात ना भी करें तब भी ये जानने में अनेक लोगों की दिलचस्पी होगी कि इन दोनों में अंतर क्या है और इससे मानव शरीर और स्वास्थ्य पर क्या असर होता है। हमने बी बी सी का एक आर्टिकल देखा जिसमें इसके बारे में डिटेल में बात की गई है। बियर के एक पॉइंट और वाइन के एक मीडियम ग्लास में अल्कोहल की मात्रा लगभग एक समान होती है। इन दोनों में सोलह से चौबीस मिलीलीटर अल्कोहल होता है। वाइन या बियर का असर तभी आप पर होता है जब अल्कोहल आपके रक्त में शामिल होता है। यह किस रफ्तार से होता है ये काफ़ी हद तक आपकी ड्रिंक और उसे कितने समय में पिया जा रहा है उस पर निर्भर करता है। यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास के साउथ वेस्टर्न मेडिकल सेंटर के मैक मिशेल ने पंद्रह लोगों के समूह को अलग अलग दिनों में अलग अलग ड्रिंक पीने के दी। उन्होंने ये ख्याल रखा कि हर आदमी के बॉडी वेट के मुताबिक ही अल्कोहल दिया जाए। सभी पंद्रह लोगों को एक ही रफ्तार से ड्रिंक ख़त्म करने को कहा गया, करीब पंद्रह मिनट में। इस प्रयोग में देखा गया कि हार्ड ड्रिंक्स यानी शराब सबसे जल्दी रक्त में शामिल होती हैं। इसके बाद वाइन और फिर बियर। वाइन पीने के चौवन मिनट के बाद रक्त में अल्कोहल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है और बियर पीने के चौंसठ मिनट बाद अल्कोहल की मात्रा खून में सबसे ज़्यादा होती है। यानी वाइन के ग्लास का नशा बियर के पॉइंट के मुकाबले ज़्यादा तेज़ी से दिमाग पर चढ़ता है। अब सवाल ये है कि बियर से पेट ज़्यादा बढ़ता है या वाइन पीने से। बियर के बारे में कहा जाता है कि इसके सेवन से मोटापा बढ़ता है। ये काफ़ी हद तक सही हो सकता है। ड्रिंक को बेहतर स्वाद देने के लिए इसमें इस्तेमाल की जाने वाली चीनी को अगर छोड़ भी दें तो अल्कोहल में ही खासी कैलोरी होती है। एक सौ अस्सी कैलोरी वाली बियर के पॉइंट में वाइन के छोटे ग्लास की तुलना में पचास प्रतिशत ज़्यादा ऊर्जा होती है, जो आपका मोटापा बढ़ाती है। कम वाइन या बियर पीने वालों के लिए अंतर बहुत मायने नहीं रखता। हाल ही के एक अध्ययन के मुताबिक शॉर्ट टर्म में ना तो वाइन पीना मोटापा बढ़ाता है और ना ही बियर। इस पहलू पर सबसे विस्तृत रिसर्च दस हफ्ते तक चला। इस अध्ययन में मामूली तौर पर वजन बढ़ने को नज़रअंदाज भी किया गया होगा। अगर इस दौरान एक किलोग्राम वजन को नज़रअंदाज किया गया हो तो पाँच साल में यह पच्चीस किलोग्राम हो सकता है। इसके अलावा ये भी धारणा है कि बियर पीने से पुरुषों की छाती फूल जाती है, लेकिन यह निराधार मिथक ही है। बियर पीने से ज़्यादा हैंगओवर होता है या वाइन से, काफ़ी कोशिशों के बाद भी शोधकर्ताओं को इसको लेकर सटीक व्याख्या नहीं कर सके हैं। ये किन चीज़ों पर निर्भर होता है इसका भी वैज्ञानिक अभी तक पता नहीं लगा पाए हैं।
डिहाइड्रेशन एक प्रमुख कारक हो सकता है। अल्कोहल के कारण हम पेशाब ज़्यादा करते हैं, जितना पानी शरीर में जाता है उससे ज़्यादा बाहर निकल जाता है, लेकिन ये फर्मेंटेशन के चलते भी हो सकता है। इसके अलावा पेय के स्वाद और सुगंध को प्रभावित करने के लिए रसायन भी मिलाए जाते हैं। माना जाता है कि गहरे रंग वाले पेय में ऐसे रसायन ज़्यादा मिलाए जाते हैं। बॉर्बन गहरे रंग की होती है और इसका हैंगओवर भी ज़्यादा होता है, लेकिन बियर और वाइन से होने वाला हैंगओवर एक समान ही होता है। स्वास्थ्य के लिए बियर अच्छी है या वाइन? अमूमन कहा जाता है कि वाइन का रोज़ाना एक गिलास शरीर को तरोताज़ा रखने में मददगार होता है। इसके अलावा भी ये कहा जाता है कि ऐसा सेवन हृदय रोग के खतरे, हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ जैसी बीमारियों के खतरे से बचा सकता है। शरीर को फ़ायदा पहुंचाने वाले ये गुण पॉलीफेनॉल्स में होते हैं, जो खासकर रेड वाइन में पाए जाते हैं। शरीर में कहीं भी सूजन हो उसे कम करते हैं और शरीर के हानिकारक रसायनों को दूर करते हैं। बियर में ऐसे बहुत से गुण होते हैं, लेकिन उसमें भी पॉलीफेनॉल्स होते हैं, उसी तरह जैसे वाइट वाइन में होते हैं, लेकिन इस लिहाज से रेड वाइन सबसे बेहतर है। हालांकि इन तमाम अध्ययनों में किसी भी ड्रिंक्स को ज़्यादा पीने को हानिकारक ही माना गया है। कभी-कभी यदि एक गिलास रेड वाइन पी जाए तो उससे फ़ायदे हो सकते हैं।